Hello everyone, I hope you all are doing good. This is Priya from LegalFly. Welcome back to my channel. यहाँ पढ़ेंगे, सीखेंगे, समझेंगे लॉ सब्जेक्ट्स। आज का हमारा टॉपिक है Hohfeld's analysis of rights and scheme of jural relations. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। तो आज हम ये देखेंगे कि हॉफेल्ड ने किस तरीके से rights को एनालाइज करा एंड उनका scheme of jural relation basically है क्या। तो सबसे पहले उनके बारे में कुछ जान लेते हैं। देखिए, उनका जन्म हुआ था 1879 में कैलिफोर्निया में। वो ग्रेजुएट हुए from the University of California and after that वो as an editor to the Harvard Law Review के कुछ साल तक ऐसे ही उन्होंने सर्व करा। Later on Stanford law school में एंड येल लॉ स्कूल में एज अ प्रोफेसर उन्होंने काम करा। 1918 में उनकी डेथ हुई। उनका जो फेमस आर्टिकल है वो पब्लिश हुआ था इन द ईयर 1913, वो हुआ था येल लॉ जर्नल में। उसका नाम है some fundamental legal conceptions as applied in judicial reasoning. तो चलिए हम समझते हैं कि किस तरीके से उन्होंने rights के कॉन्सेप्ट को डिफाइन या उसको एनालाइज करा एंड साथ ही साथ वो किस तरीके से Jural Relations की बात करते हैं। थोड़ा सा ना कॉम्प्लिकेटेड है, अगर आप मुझे ध्यान से सुनेंगे तो ये जो एरिया है ना बहुत क्लियर हो जाएगा आप लोगों के लिए। सबसे पहली बात, हॉफेल्ड ये कह रहे हैं कि जो राइट का जो कॉन्सेप्ट है ना, अगर आपको राइट जो टर्म है या कॉन्सेप्ट है उसको क्लियरली समझना है तो उसके अंदर जो कंपोनेंट्स है, उसके जो एलिमेंट्स है ना, उसको हमें क्लियरली समझना होगा। और वो ये कहते थे कि ऐसे कई सारे वर्ड्स हैं जिसको rights ही कह देते हैं, जैसे कि Claim, Privilege, पावर, इम्यूनिटी, ये ऐसे चार कॉन्सेप्ट्स हैं जिसको राइट ही बुला दिया जाता है। तो कंफ्यूजन वहीं शुरू हो जाती है। अगर हम इसी चार एलिमेंट्स को क्लियर कर देंगे तो हमें जो राइट का कॉन्सेप्ट है ना वो क्लियर हो जाएगा। तो इन चारों को बेसिकली Hohfeldian इंसिडेंट्स भी कहा जाता है। साथ ही साथ उन्होंने किया क्या, बेसिकली इन चार एस्पेक्ट्स को इंक्लूड करते हुए आठ फंडामेंटल लीगल कंसेप्शंस या कॉन्सेप्ट्स बताए। अब जो आठ फंडामेंटल लीगल कॉन्सेप्शंस है वो ये है right, duty, privilege, no right, power, liability, immunity, disability. तो इन आठ कॉन्सेप्ट्स को बताए, बट कैसे? उन्होंने कहा इन सब के बीच में कुछ ना कुछ कनेक्शंस है। तो उन्होंने Jural Relations मतलब लीगल रिलेशंस बताए इन आपस में, इन सारे कॉन्सेप्ट्स के बीच में, मतलब कि एक कॉन्सेप्ट किसके साथ फिट बैठता है और एक कॉन्सेप्ट किसके साथ मैच नहीं होता है। मतलब ये कि अगर एक इंडिविजुअल के पास राइट है तो दूसरे इंडिविजुअल के पास इक्वलेंट क्या चीज़ है जो एग्जिस्ट करेगा। अगर एक इंडिविजुअल के पास Privilege है तो एट द सेम टाइम उसके पास क्या है, उसका जो ऑपोजिट है ना वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, वो क्या चीज़ है जो एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो ऐसे उन्होंने पूरे कॉन्सेप्ट को समझाया। तो उन्होंने किस तरीके से इसको लिखा, बेसिकली उन्होंने दो टेबल्स बनाए, एक बनाया Jural Correlative का एंड एक बनाया Jural Opposites का। तो इस टेबल के थ्रू बेसिकली हमें पूरा कॉन्सेप्ट समझा दिया।
तो इसी टेबल को या इसी पूरे कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं स्कीम ऑफ Jural Relations. तो अगर हम हॉफोल्ड के इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझ जाते हैं ना, हमें बहुत लाभ होगा। एक तो हमें राइट समझ आ जाएगा, उसके अंदर आने वाले वो एलिमेंट समझ आ जाएंगे, और Jural Correlation, Jural Opposites, इसके मतलब कौन सा किसके साथ फिट बैठता है, किसके साथ नहीं बैठता, मतलब एक्चुअल में हमें पूरा कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा। मतलब अगर Privilege है तो Privilege के साथ क्या है जो इक्वलेंट किसी और में एग्जिस्ट करता है, ठीक है, और इस Privilege में और पावर में क्या डिफरेंस है, पावर में और राइट में क्या डिफरेंस है, राइट और इम्यूनिटी में क्या डिफरेंस है, ये सारी चीज़ें हमें क्लियर हो जाएंगी। मुझे ना खास बहुत अच्छा भी लगता है हॉफोल्ड के ये कंट्रीब्यूशन को देख के, पता है क्यों? क्योंकि जैसे ही हम jurisprudence की ओर देखते हैं तो हमें ये समझ आता है कि jurisprudence क्या है, बेसिकली लॉ के बारे में वो स्टडी करता है, राइट। तो और लॉ क्या है बेसिकली? लॉ बेसिकली एक ऐसा चीज़ है जिसको बनाया गया है कुछ पर्पस को अटेन करने के लिए, कुछ गोल है, कुछ ऑब्जेक्टिव है, उसको अचीव करने के लिए लॉ को बनाया गया है। जैसे हम प्रियम्बल में देखते हैं यार, तो हमें ना ऑब्जेक्टिव दिखाई देता है लॉ का, क्या कि इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी, मतलब अपॉर्चुनिटी में सबको इक्वालिटी होनी चाहिए, राइट। ये लॉ का पर्पस, ऑब्जेक्टिव है, राइट। बट एक्चुअल में ये अचीव कैसे करता है? By creation, modification of legal relations between individuals, या इंडिविजुअल और स्टेट भी कह सकते हैं। मतलब स्टेट या इंडिविजुअल या इंडिविजुअल्स और इंडिविजुअल्स के बीच में कुछ रिलेशनशिप्स बना देता है और उसके थ्रू वो अपना पर्पस अचीव करने की कोशिश करता है। आपको नहीं समझ आ रहा ना, देखिए मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ। आर्टिकल 16 को देखिए, आर्टिकल 16 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि भाई स्टेट की ड्यूटी बनती है मैटर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट में किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, राइट, यही कहता है। तो इसमें अगर आप ध्यान से देखने की कोशिश करेंगे ना, इस आर्टिकल के पीछे क्या छुपा हुआ है, मतलब इंडिविजुअल के पास इम्यूनिटी है कि स्टेट उसको डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती, राइट। सो अगर इंडिविजुअल के पास इम्यूनिटी है तो स्टेट बेसिकली डिसेबल्ड है फ्रॉम मेकिंग एनी डिस्क्रिमिनेशन। आप समझ गए मेरी बात? आप समझ रहे हो कि किस तरीके का रिलेशनशिप बनाया गया है स्टेट और इंडिविजुअल के बीच में। स्टेट के पास डिसेबिलिटी है, इंडिविजुअल के पास इम्यूनिटी है, राइट। तो इस रिलेशनशिप को लॉ क्रिएट करता है, किस लिए? ताकि उसका जो अल्टीमेट पर्पस है उसको वो अचीव कर पाए। इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी को अचीव करने के लिए स्टेट के ऊपर बेसिकली एक डिसेबिलिटी डाल दी कि आप किसी को भी डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते हैं on the basis of religion, race, caste, sex, place of birth, residence, right. और सिटीजन्स को इम्यून बना दिया, कहा, कह दिया कि आपके पास इम्यूनिटी है, स्टेट आपको किसी भी तरीके से डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकती है, राइट। तो ये रिलेशनशिप क्रिएट कर दिया। तो ऐसे अगर हम देखने जाए पूरे लॉ के अंदर, पूरे किसी भी तरीके के स्टैट्यूट्स को उठाइए, सब में एक्चुअल में रिलेशंस जो है लॉ बनाता है, Jural Relations बनाता है, legal rights बनाता है, और इसके थ्रू ही लॉ बेसिकली अपना पर्पस अचीव करता है। और हॉफेल्ड ने ये कंट्रीब्यूशन देके हमें एक्चुअल में आठ Jural Relations बेसिकली क्लियर कर दी हैं। तो ये सब बातें सुन के आपको थोड़ा तो इंटरेस्टिंग लग रहा होगा ना टॉपिक। तो चलिए सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि हॉफेल्ड वो दो टेबल्स के बारे में क्या बात करें, Jural Opposites and Jural Correlatives. तो चलिए देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले जूरल कोरिलेटिव में उन्होंने लिखा है राइट एंड ड्यूटी, मतलब राइट है तो दूसरे में ड्यूटी रहेगा। Privilege, no right, power, liability, immunity, disability. Jural opposites, right, no right, privilege, duty, power, disability, immunity and liability. तो इस तरीके से वो Jural Opposites एंड Correlatives के बारे में बात कर रहे हैं। Then later on J L Williams ने हॉफेल्ड्स के इस स्कीम ऑफ जूरल रिलेशन को उन्होंने एक टैबुलर फॉर्म में बेसिकली रिप्रेजेंट करा। तो उन्होंने ये दिखाया, जैसे आप स्क्रीन में देख सकते हैं, उन्होंने इस तरीके से रिप्रेजेंट करा। अब यहाँ पे जो वर्टिकल एरोस है वो बेसिकली है जूरल कोरिलेटिव्स, मतलब अगर एक इंडिविजुअल में एक राइट है तो दूसरे इंडिविजुअल में at the simultaneously duty exist करेगा, वो है वर्टिकल एरोस, ठीक है। देन उसके बाद डायगोनल एरोस है, वो है Jural Opposites, मतलब अगर एक इंडिविजुअल के पास राइट है किसी पर्टिकुलर एस्पेक्ट को या किसी पर्टिकुलर मैटर को लेके, तो एट द सेम टाइम उसी मैटर को लेके उसका ऑपोजिट, राइट का ऑपोजिट मतलब नो राइट एग्जिस्ट नहीं कर सकता, Jural Opposites, ठीक है। तो वो आएगा बेसिकली डायगोनल एरोस में। And third one basically Hohfeld में नहीं था, Jural Contradictories. ये बेसिकली इन ये जो हॉफेल्ड का जो डायग्राम है काफी परफेक्ट होने के कारण उसमें फिट बैठ गया है। तो यहाँ पर जे एल विलियम्स ने बेसिकली हॉरिजॉन्टल एरोस भी इसमें डाले और उसको बुलाया Jural Contradictories. तो आपको जैसे दिख रहा होगा हॉरिजॉन्टल एरोस है ना, जहां पे राइट और लिबर्टी के बीच में बना हुआ है। तो क्या कहने की कोशिश करें, अगर एक इंडिविजुअल में राइट है तो दूसरे इंडिविजुअल में क्या नहीं होगा, लिबर्टी नहीं होगा। तो Jural Contradictories बेसिकली वो ऑपोजिट्स है ऑफ कोरिलेटिव्स। तो इन सारी चीजों को आज हम इस लेक्चर में पूरी तरीके से क्लियर कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट Right-Duty के कॉन्सेप्ट से। तो देखिए यहाँ पर राइट का जो कॉन्सेप्ट है ना, उन्होंने वाइडर सेंस में यूज नहीं करा, बल्कि उस स्ट्रिक्ट सेंस में यूज करा। अगर वाइडर सेंस में यूज कर देंगे तो बाकी टर्म्स भी आ जाएंगे, जैसे कि पावर, Privilege, इम्यूनिटी, बिकॉज ये चारों मिला के तो एज अ कॉम्पोनेंट बन रहे हैं ना राइट के, तो ये सारे आ जाएंगे। तो इसीलिए उन्होंने कहा कि Claim टर्म यूज करते हैं फॉर राइट। तो बेसिकली है क्या कॉन्सेप्ट ऑफ राइट क्या है या Claim क्या है, मतलब किसी भी इंडिविजुअल के इंटरेस्ट को बेसिकली लॉ प्रोटेक्ट करता है by imposing duty upon the others, ठीक है। तो जैसे एक किसी भी इंडिविजुअल के पास राइट आ जाता है तो एट द सेम टाइम दूसरे इंडिविजुअल के पास एक ड्यूटी आ जाता है, और जैसे ही एक इंडिविजुअल को राइट मिलता है उसको एक Claim मिल जाता है ओवर द अदर। जैसे कि एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में अगर एक कॉन्ट्रैक्ट बनता है तो एम्प्लॉय के पास एक Claim मिल जाता है that he has a right to claim his wages from the employer, मतलब उसको एक Claim मिल जाता है। जैसे राइट मिलता है तो he will be having a claim, तो उसको एक Claim मिल जाता है।
वैसे ही जैसे कि सोचिए कि अगर एक इंडिविजुअल है ए, उसने एक लैंड खरीदा और उसके ऊपर एक बिल्डिंग बना दी, अब उसने क्या करा, बी को रेंट पे दे दिया, ठीक है। तो अब ए के पास राइट है उस लैंड पे, उसके पास एक Claim आ जाता है, वो बी से रेंट रिकवर कर सकता है, राइट। तो Claim की तरह यूज करा है the term right by Hohfeld. तो Claim बेसिकली एक ऐसा साइन है कि जिसके थ्रू हम ये कह सकते हैं कि दूसरा इंडिविजुअल किस तरीके से एक्ट करना चाहिए अगर एक इंडिविजुअल के पास राइट है। तो एक इंडिविजुअल के पास राइट है तो उसका मतलब उसके पास Claim है, ठीक है, over the other individual, and दूसरा जो इंडिविजुअल है उसको किसी एक पर्टिकुलर पैटर्न में ही बिहेव करना होगा, ठीक है। बी रेंट पे रह रहा है तो उसको रेंट पे करना होगा, एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को रखा है तो उसको वेजेस पे करने होंगे, ठीक है। तो किसी पर्टिकुलर पैटर्न में ही बिहेव करना होगा, राइट, ओके। और जैसे कि अगर ए ने एक लैंड खरीदा है तो कोई भी उस लैंड में इंटरफेयर कर सकता है, ट्रसपास कर सकता है? नहीं कर सकता। तो वो बी सी डी सबको रोक सकता है ना, उसमें इंटरफेयर करने से या ट्रसपास करने से रोक सकता है, राइट। पर्टिकुलर पैटर्न में ही दूसरा इंडिविजुअल बिहेव कर सकता है। तो जिसको भी राइट मिलता है तो it is just like a claim over the other person, वो दूसरे के एक्शंस को कंट्रोल कर सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से वो राइट का टर्म यूज कर रहे हैं। अब राइट तो यूज कर लिया, उसका कोरिलेटिव क्या हुआ, ड्यूटी। तो मतलब जैसे मैं आपको समझा रही हूँ ना, एक इंसान के पास अगर राइट है तो कोरिलेटिव ड्यूटी दूसरे इंसान में एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो वही है ना, जैसे रेंट पे करना है, उसके लैंड में इंटरफेयर नहीं करना है, एम्प्लॉयर को वेजेस पे करने हैं, तो एक के पास राइट है तो दूसरे के पास क्या होगा, ड्यूटी होगा। तो हॉफेल्ड कहते हैं राइट का जूरल कोरिलेटिव है ड्यूटी। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट है रिलेशनशिप है privilege and no right. Now privilege क्या है बेसिकली? Privilege है लिबर्टी या फ्रीडम, मतलब आप किसी भी तरीके से एक्ट कर सकते हैं, मतलब कोई भी एक्शन है आपको करना है आप कर सकते हैं, नहीं करना आप नहीं कर सकते, राइट। मतलब कि लॉ आपके ऊपर किसी भी तरीके का प्रिवेंशन या किसी भी तरीके का रोक नहीं लगा रहा, लॉ कुछ भी नहीं कह रहा, बस आपको जिस तरीके से लग रहा है आप उस तरीके से कर सकते हैं। जैसे ए ने एक लैंड खरीदा, अब उसके अंदर वो एग्रीकल्चर कर सकता है, हॉर्टिकल्चर कर सकता है, चाहे तो एक बिल्डिंग खड़ा कर सकता है, चाहे तो इसको मॉर्गेज में दे सकता है, जो चाहे वो कर सकता है, राइट। तो Privilege क्या है बेसिकली? लिबर्टी या फ्रीडम, या फिर कह लीजिए एब्सेंस ऑफ लीगल ड्यूटी। मतलब अगर इंडिविजुअल के पास किसी भी तरीके की ड्यूटी ही नहीं है, लॉ कोई ड्यूटी इंपोज ही नहीं कर रहा, इसका मतलब स्ट्रेट क्या है, मतलब उस इंडिविजुअल के पास Privilege है, मतलब लिबर्टी है, फ्रीडम है। तो हाँ, अब क्वेश्चन उठता है कि राइट और Privilege के बीच में क्या डिफरेंस हो गया। राइट बेसिकली हमेशा फोकस ये रखता है कि दूसरा इंडिविजुअल मेरे लिए क्या करेगा, क्योंकि मेरे पास राइट है तो दूसरा क्या करेगा। मतलब मेरा लैंड मैंने बी को रेंट पे दिया, बी को मुझे रेंट पे करना है, मेरा लैंड बी इस लैंड में इंटरफेयर नहीं कर सकता। मतलब हमेशा राइट का कॉन्सेंट्रेशन क्या रहता है कि दूसरा इंडिविजुअल मेरे लिए क्या करेगा। बट Privilege में हमेशा क्या होता है, Privilege में कॉन्सेंट्रेशन ये रहता है मैं अपने लिए या अपनी चीज़ों की ओर मैं क्या करूंगा या क्या नहीं करूंगा। समझ रहे हो आप? राइट में दूसरा इंडिविजुअल, Privilege में मैं, ठीक है, तो ये है राइट और Privilege का बीच का डिफरेंस। तो इस Privilege का कोरिलेटिव क्या होगा? तो Privilege मतलब क्या था, मैंने ये बताया ना, एब्सेंस ऑफ लीगल ड्यूटी, कोई ओब्लिगेशन नहीं डाली है लॉ ने, तो उसका कोरिलेटिव क्या होगा, जरा सोचने की कोशिश करिए। अगर मेरे पास Privilege है तो दूसरे इंडिविजुअल के पास क्या होगा? नो राइट होगा ना, क्योंकि मेरे पास तो ड्यूटी नहीं है। Privilege का मतलब क्या? एब्सेंस ऑफ लीगल ड्यूटी। मेरे पास ड्यूटी नहीं है तो दूसरे के पास क्या नहीं होगी? राइट नहीं होगा। पहले में हमने क्या सीखा था, एक के पास राइट है तो दूसरे के पास ड्यूटी होगी। तो सिंपल यहाँ पे भी अप्लाई किया ना, अगर एक के पास राइट नहीं है तो दूसरे के पास क्या है? Privilege तो है, राइट। तो ऐसे Privilege का कोरिलेटिव क्या हुआ? अगर एक के पास Privilege है, लिबर्टी है, तो एट द सेम टाइम दूसरे के पास क्या होगा? नो राइट, मतलब उसके पास राइट ही नहीं होगा। अगर ए का लैंड है, वो अगर उस लैंड में एंटर करना चाहे तो कर सकता है, नहीं करना चाहे तो नहीं कर सकता। बी उसको प्रिवेंट नहीं कर सकता ये काम करने से, बिकॉज बी के पास राइट ही नहीं है। तो Privilege का कोरिलेटिव हुआ नो राइट। तो अब ना हमने वो पहला वाला डिब्बा खत्म कर लिया, right, duty, privilege, no right. तो अब हमें क्या समझना है? हमें समझना है Jural Opposites क्या क्या है और Jural Contradictories क्या क्या है। तो सारे एक साथ हम जरा समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमने क्या सीखा था, राइट है तो दूसरे के पास क्या होगा? ड्यूटी होगा। मतलब राइट का कोरिलेटिव क्या है? ड्यूटी है। तो किस तरीके से इसे बोलते हैं? Right is a presence of duty in another, vice versa भी, duty is a presence of right in another, right. ये सीख लिया था। और Privilege और नो राइट का भी ऐसे ही सीखा, privilege is a presence of no right in another, vice versa, no right is a presence of privilege in another. अब इसका ऑपोजिट्स एंड Jural Contradictories भी देख लेते हैं। अगर आपको समझना है ना कि इनका क्या कोरिलेटिव्स है और क्या कॉन्ट्राडिक्टरीज है, ये समझना है, तो सबसे पहले आप राइट लिखिए। राइट लिखने के बाद एक वर्टिकल एरो बनाइए, देन उसके बाद डायगोनल एरो बनाइए और देन एक हॉरिजॉन्टल एरो बनाइए। अब राइट का अगर राइट है तो कोरिलेटिव वर्टिकल एरो क्या कहता है? ड्यूटी होगा। अब इसका ऑपोजिट क्या है? अगर राइट किसी के पास है एट द सेम टाइम उसके पास क्या नहीं होगा, उसका ऑपोजिट नो राइट होगा। ठीक है, तो right is absence of no right in one self, ऐसे बोलना है। Right is absence of no right in one self. अब इसका जूरल कॉन्ट्राडिक्टरी क्या होगा? किसी के पास राइट है तो दूसरे के पास क्या नहीं होगा? लिबर्टी नहीं होगा। So right is a absence of liberty in another. ठीक है, तो इस तरीके से आपको समझना है। आपको स्क्रीन में भी दिख रहा होगा, मैंने लिखा हुआ है कि आपको वो तीन एरोज बनाने हैं और उस तरीके से आपको समझना है। तो जैसे ही हमने राइट का सीखा वैसे ही ड्यूटी का भी। तो ड्यूटी किस तरीके से बोलेगा? अगर किसी के पास ड्यूटी है तो दूसरे के पास क्या होगा? राइट होगा। तो duty is the presence of right in another. अगर किसी के पास ड्यूटी है एट द सेम टाइम उसी पर्टिकुलर मैटर, सब्जेक्ट मैटर के ऊपर क्या चीज है जो नहीं होगा उसके पास? Privilege नहीं होगा। तो duty is absence of privilege in one self. Then duty is an absence of no right in another. तो दूसरा भी देख लेते हैं, Privilege एंड नो राइट का। अब किसी के पास Privilege है तो दूसरे के पास क्या होगा? नो राइट, है ना। ठीक है, तो privilege is a presence of no right in another. Privilege is an absence of duty in one self. किसी के पास Privilege है तो उसके पास ड्यूटी नहीं होगा। हमने बोला था ना Privilege का मतलब एब्सेंस ऑफ लीगल ड्यूटी। अब किसी के पास Privilege है तो दूसरे के पास क्या नहीं होगा, राइट नहीं होगा। तो privilege is an absence of right in another, jural contradictory. आप समझ गए? तो इस तरीके से आपको पढ़ना है। अब दूसरे वाले डिब्बे की बात करते हैं, उसमें चार वर्ड्स आते हैं, Power-Liability, Immunity, Disability. अब देखिए पावर क्या है। देखिए हॉफेल्ड बताते हैं, देखिए पावर का मतलब है अगर किसी इंडिविजुअल के पास ऐसी एबिलिटी हो कि वो दूसरे इंडिविजुअल के लीगल पोजीशन को या कंडीशन को चेंज कर सकता है या ऑल्टर कर सकता है या अपने लीगल कंडीशन को ऑल्टर कर सकता है, तब हम कह सकते हैं उसके पास पावर है। नहीं समझे ना? देखिए अगर किसी के पास पावर है तो वो दूसरे इंडिविजुअल के पोजीशन को चेंज कर देगा, मतलब राइट से ड्यूटी बना देगा या राइट से Privilege बना देगा या राइट से इम्यूनिटी बना देगा। ऐसा उसके पास पावर होगा कि वो उसके पोजीशन को चेंज कर पाएगा। सोचिए कि ए एक लैंड का ऑनर है, ठीक है, उसने इस लैंड को ना बी को सेल कर दिया। अब बी ने उस लैंड को ले लिया। इससे पहले क्या था, ए के पास पूरा पूरा राइट था ना उस लैंड के ऊपर, और दूसरे के पास, बी के पास ड्यूटी थी या सी के पास ड्यूटी थी। अब उसने क्या करा, जैसे ही उसने लैंड सेल करा तो बी के पास क्या हो गया, बी के पास वो राइट चला गया। उसके पहले बी के पास ड्यूटी था, मतलब उस लैंड पे इंटरफेयर ना करने का ड्यूटी था, बट अब क्या हुआ, बी के पास खुद ही राइट मिल गया, तो उसके पोजीशन को भी चेंज करा और खुद के पोजीशन को भी चेंज कर दिया। तो वही है power, that is an ability to change the legal relationship और to determine the legal relationship of oneself और समबडी एल्स। तो यही है पावर का मेन मतलब। अब खास बात यह है कि पावर का कोरिलेटिव क्या है। देखिए हॉफेल्ड ये समझाते हैं कि अगर एक इंडिविजुअल के पास पावर है तो एट द सेम टाइम दूसरे इंडिविजुअल के पास कोरिलेटिव क्या होगा, लाइबिलिटी होगी। मैं आपको ये चीज़ ना एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूँ। देखिए पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो लॉ बना सकते हैं रिलेटिंग टू टी मैन्युफैक्चरर्स। अब सोचिए कि पार्लियामेंट ने एक लॉ बनाया और उनके ऊपर कोई लिमिटेशन डाल दी। यहां क्या हुआ, पार्लियामेंट ने अपना पावर एक्सरसाइज करा और उनके ऊपर लिमिटेशन रखी। अब क्या होगा, जो टी मैन्युफैक्चरर्स है उनके ऊपर एक नई ड्यूटी आ गई, राइट। ठीक है, यहां तक तो पिक्चर क्लियर है। बट जब तक पार्लियामेंट वो पावर एक्सरसाइज नहीं कर रहा तब तक टी मैन्युफैक्चरर्स के ऊपर लाइबिलिटी है, मतलब वो इस पोजीशन में है कि उनका लीगल रिलेशन कभी भी ऑल्टर हो सकता है। ठीक है, वो एक काइंड ऑफ लाइबिलिटी में है कि कभी भी उनके ऊपर एक नया ड्यूटी इंपोज हो सकता है। क्यों? क्योंकि पार्लियामेंट के पास पावर है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो पावर अगर किसी के पास है तो दूसरे के पास हमेशा लाइबिलिटी होगी, मतलब उसका पोजीशन कभी भी चेंज हो सकता है क्योंकि इसके पास पावर है। तो पार्लियामेंट के पास पावर हुई तो यहाँ पर लाइबिलिटी होगी। पार्लियामेंट ने जैसे ही वो पावर एक्सरसाइज करा तो नया ड्यूटी वहां पर इंपोज हो गया। तो एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि ए ने सोचिए एक ऑफर दिया बी को, एक कॉन्ट्रैक्ट बनाने के लिए ऑफर दिया। ना यहाँ पर बी के पास पावर है, कैसा पावर कि वो एक्सेप्ट कर सकता है उस ऑफर को, राइट।
तो जैसे ही वो एक्सेप्ट करेगा तब क्या होगा, एक नए कुछ rights एंड ड्यूटीज जो है ए और बी के पास आ जाएंगे। जब तक वो एक्सेप्ट कर रहा है उस टाइम पे ए लाइबिलिटी के अंदर होगा, मतलब उसका पोजीशन कभी भी चेंज हो सकता है। तो ए जो है बेसिकली लायबल होगा, liable to be bound by that particular offer that is accepted by B. तो आप समझ रहे हैं ये लाइबिलिटी क्या है, मतलब लाइबिलिटी एक ऐसा पोजीशन है कि किसी भी इंडिविजुअल का ना पोजीशन चेंज किया जा सकता है, लीगल रिलेशन चेंज किया जा सकता है बिकॉज दूसरे के पास पावर है, ठीक है। तो पावर का कोरिलेटिव क्या हुआ, लाइबिलिटी। एक के पास पावर है तो दूसरे के पास क्या होगी, लाइबिलिटी। तो अब आप सोचेंगे कि Claim, Privilege और पावर के बीच में क्या डिफरेंस है। तो चलिए इसको एक एग्जाम्पल में देख लेते हैं। सोचिए कि ए एक विल बना रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर ए के पास राइट है कि वो विल तो बनाएगा, साथ ही साथ वो किसी और इंडिविजुअल जैसे बी है, ठीक है, तो वो बी को मना कर सकते कि मुझे इन्फ्लुएंस मत करो जब मैं विल बना रहा हूँ, ठीक है। तो मतलब उसके पास एक Claim है ओवर द बी, देखो इस तरीके से आपको एक्ट करना है, मुझे इन्फ्लुएंस मत करो, ठीक है। तो उसके पास Claim हुआ, दूसरे के पास क्या हुआ, ड्यूटी हो गया, ठीक है। अब उसके पास क्या Privilege है कि वो चाहे तो विल बना सकता है, चाहे तो कह सकता है मैं विल नहीं बना रहा, तो उसके पास लिबर्टी, वो Privilege हो गई, वो चाहे कर सकता है, वो नहीं कर, नहीं चाहता तो नहीं भी कर सकता, क्योंकि लॉ तो अब उसको कोई ऑब्लिगेशन में नहीं डाला ना, नहीं आपको विल बनाना ही बनाना है। तो अगर वो विल बनाना चाहते तो वो बनाएंगे, नहीं बनाना चाहते तो नहीं बनाएंगे। तो ये हो गया उसका Privilege, राइट। अब देखिए पावर, मतलब जैसे ही ए विल बनाएगा, जिस भी किसी का नाम उस विल के अंदर लिखा होगा उसकी वो पोजीशन चेंज कर सकता है। तो इसके पास पावर है ए के पास, तो दूसरा हमेशा लाइबिलिटी में रहेगा। कौन, जो उसके फैमिली मेंबर्स होंगे सारे लाइबिलिटी में रहेंगे, कभी भी किसी भी टाइम पे उसका पोजीशन चेंज कर सकता है, ठीक है। तो ये हो गया Claim, Privilege एंड पावर, तीनों का डिफरेंस भी आपको समझ आ गया। कोरिलेटिव पावर का क्या है, लाइबिलिटी। अब लास्ट वाला एरिया क्या है, इम्यूनिटी एंड डिसेबिलिटी। अब इम्यूनिटी और डिसेबिलिटी क्या है, देखिए इम्यूनिटी ऐसा पोजीशन है या तो ऐसा एक यू नो कॉन्सेप्ट है जब दूसरा अपना पावर आपके अगेंस्ट नहीं यूज कर सकता, तो आप कह सकते हैं आपके पास इम्यूनिटी है। मतलब दूसरा अपना पावर यूज करके आपका लीगल रिलेशन या पोजीशन को चेंज कर सकता है ना, वो अगर आपके अगेंस्ट नहीं यूज कर पा रहा तो समझ जाइए कि आपके पास इम्यूनिटी है। तो मतलब इम्यूनिटी एक ऐसी पोजीशन हुई कि उसका जो लीगल रिलेशन है उसको चेंज नहीं किया जा सकता by another person who is having power. तो एक एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे आर्टिकल 15। आर्टिकल 15 क्या कहता है, सिटीजन्स को जो है स्टेट डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता on the basis of race, religion, caste, sex, place of birth, right, discriminate नहीं कर सकता। तो यहाँ पर citizens are immune from any type of discrimination, तो इम्यूनिटी है सिटीजन्स को एंड स्टेट के पास पावर नहीं है, मतलब वो डिसेबिलिटी है स्टेट के ऊपर कि वो किसी भी तरीके से इन ग्राउंड्स पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता है। तो आप समझ रहे हैं। और एक एग्जाम्पल देखिए, जैसे फॉरेन डिप्लोमेट्स, उनके अगेंस्ट में जो है कोर्ट अपना जुरिस्डिक्शन नहीं एक्सरसाइज कर सकती, या आर्टिकल 105 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जहां पर पार्लियामेंट के जो मेंबर्स हैं अगर वो कोई वोट देते हैं, कोई ओपिनियन देते हैं, तो उसके बेसिस पे उनको कोर्ट में नहीं लेके जाया जा सकता। तो यहाँ पर इम्यूनिटी मिली हुई है कि दूसरा इंडिविजुअल अपना पावर एक्सरसाइज कर ही नहीं सकता है, समझ रहे आप? तो इम्यूनिटी का मतलब होता है कि अब जब दूसरा इंडिविजुअल अपना पावर एक्सरसाइज करके आपका लीगल रिलेशन को चेंज नहीं कर सकता, तब कह सकते हैं कि आपके पास इम्यूनिटी है। तो इम्यूनिटी का कोरिलेटिव क्या हुआ? इम्यूनिटी का कोरिलेटिव होगा कि दूसरे के पास पावर नहीं है। तो किसी के पास पावर ना होना मतलब नो पावर, उसके लिए जो टर्म हॉफेल्ड ने यूज करा है वो है डिसेबिलिटी। तो किसी के पास इम्यूनिटी है तो दूसरे के पास क्या होगी? डिसेबिलिटी। ठीक है, तो कोरिलेटिव भी समझ गए। तो चलिए अब वो पूरे डिब्बे को खत्म करते हैं। जैसे हमने पहले वाला समझा था ना Jural Opposites एंड कॉन्ट्राडिक्टरी, उसी तरीके से इस वाले डिब्बे को भी हम खत्म करेंगे। तो आप समझ गए इम्यूनिटी का कोरिलेटिव क्या है? डिसेबिलिटी, मतलब पावर ना होना, नो पावर, उसके लिए टर्म क्या यूज हुआ है? डिसेबिलिटी। ओके, तो चलिए अभी हमने दूसरा वाला बॉक्स भी खत्म कर दिया, राइट। कौन सा वाला? Power, liability, immunity, disability. अब इसके ऑपोजिट्स एंड कॉन्ट्राडिक्टरीज को समझ लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे लिखिए पावर, यहाँ लिखा हमने, और उसका वर्टिकल एरो बनाना है, डायगोनल एरो बनाना है, हॉरिजॉन्टल एरो बनाना है। तो अगर पावर है तो वर्टिकल एरो क्या दिख रहा, दिखा रहा है हमें? Jural Correlatives दिखा रहा है। डायगोनल क्या दिखा रहा है? Jural Opposites दिखा रहा है। हॉरिजॉन्टल क्या दिखा रहा है? Jural Contradictories दिखा रहा है। तो अगर किसी में पावर है तो एट द सेम टाइम दूसरे में क्या होगा? लाइबिलिटी होगी। तो power is a presence of liability in another. तो अगर किसी के पास अब पावर है तो सेम सब्जेक्ट मैटर के ऊपर उसके पास उसका ऑपोजिट क्या नहीं होगा? नो पावर, मतलब डिसेबिलिटी नहीं होगी। तो power is an absence of disability in one self. Now next है Jural Contradictory. तो पावर अगर किसी के पास है तो एट द सेम टाइम दूसरे के पास क्या नहीं होगा? इम्यूनिटी नहीं होगी। तो power is an absence of immunity in another. ठीक है, आप समझ गए बात। तो वैसे ही आपको वाइस वर्सा भी बोलना है, ठीक है। तो अगर बोलेंगे लाइबिलिटी तो liability is a presence of power in another, liability is the absence of immunity in oneself, liability is an absence of disability in another. अब इम्यूनिटी का देख लेते हैं। वर्टिकल एरो क्या कह रहा है? Jural Correlative, ठीक है। तो immunity is a presence of disability in another. तो immunity is the absence of liability in oneself, immunity is the absence of power in another, ठीक है। तो वैसे ही वाइस वर्सा में भी देख लेना है आपको, ठीक है। किस तरीके से बोलोगे? Disability is a presence of immunity in another, disability is a absence of power in oneself and disability is a absence of liability in another, ठीक है। अगर किसी के पास डिसेबिलिटी है तो दूसरे के पास क्या नहीं होगी? लाइबिलिटी नहीं होगी ना, सिंपल सी बात है। तो आप कनेक्शन समझ पा रहे हैं? एक बार आपने ये सारे मतलब समझ लिए तो आपको कनेक्शन भी क्लियर कट हो जाएगा। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई हैं। तो एक बार वीडियो पॉज करके ये जो अब स्क्रीन में आ रहा है ये रीड करके देखिए कि किस तरीके से हॉफेल्ड ने इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझाया है। हॉफेल्ड कहते हैं right is one's affirmative action against another, right, मतलब एक Claim रहता है दूसरे के ऊपर। Privilege is one's freedom from that claim in another, मतलब मेरे पास Privilege है तो दूसरे के पास राइट नहीं होगा, ठीक है, वो Claim नहीं होगा। Power is one's affirmative control over the others legal relation, मतलब दूसरे के ऊपर एक कंट्रोल होगा कि उसके लीगल रिलेशन को चेंज किया जा सकता है। इम्यूनिटी क्या है? उसी पावर के अगेंस्ट में फ्रीडम है मुझे, राइट।
तो आप पॉज कीजिए जल्दी से और इसको रीड करके देखिए। तो उसी चीज़ को अब सैलमंड ने भी थोड़ा सा अलग तरीके से उन्होंने समझाया, कहा कि right in the narrow sense is that which other persons ought to do in my behalf. मतलब राइट कुछ ऐसी चीज़ है जो दूसरा इंडिविजुअल मेरे बिहाफ में करेगा। लिबर्टी या Privilege, उन्होंने लिबर्टी का टर्म यूज़ किया है Privilege के बजाय। तो लिबर्टी वो चीज़ है जो मैं अपने आप के लिए कुछ इनोसेंटली करूंगी, which I may do innocently, and power is is something which I can do effectively, मतलब मैं दूसरे के रिलेशन को चेंज कर सकती हूँ, so I can do effectively. और इम्यूनिटी क्या है कि अदर इंडिविजुअल मेरे अगेंस्ट में इफेक्टिवली कुछ नहीं कर सकता है, तो वो हो गई इम्यूनिटी। तो आप समझ गए पूरे कॉन्सेप्ट को कि हॉफोल्ड किस तरीके से राइट के कॉन्सेप्ट को एनालाइज कर रहे हैं और उनका स्कीम ऑफ जूरल रिलेशन क्या है। तो हमने आठ जूरल रिलेशंस को कंप्लीट करा और पूरे राइट के कॉन्सेप्ट को भी समझ लिया। हमने समझा राइट का क्या मतलब, मतलब Claim का क्या मतलब है, पावर का क्या मतलब है, Privilege क्या है, इम्यूनिटी क्या है, और इन चारों के बीच का डिफरेंस भी समझ लिया, इनके कोरिलेटिव्स भी समझ लिए, इनके Jural Opposites भी समझ लिए और जे एल विलियम्स के कारण Jural Contradictories भी समझ लिए। तो आई होप आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।